आज हम पढ़ेंगे ث کی کہانی। बताइए ये क्या लिखा है? से, बिल्कुल सही, ये है से। बड़ी टोकरी में फल लाए, हमारे घर मेहमान आए। बड़ी टोकरी में फल लाए, हमारे घर मेहमान आए। तो अब हम ث کی کہانی पढ़ेंगे। सना बहुत प्यारी बच्ची है। एक दिन वो अपने अम्मी अब्बू के साथ चचा के घर उनकी इयादत के लिए गई। रास्ते में उसके अम्मी अब्बू ने फल खरीदे। सना के पूछने पर उन्होंने बताया कि बीमार की इयादत करना सवाब है और अपने साथ फल या फूल लेकर जाना अच्छा समझा जाता है। अब आप मुझे सोच कर बताइए कि बीमार की इयादत क्यों करनी चाहिए? बीमार की इयादत करना सवाब है, बिल्कुल सही। बताइए सना के अम्मी अब्बू ने रास्ते से क्या खरीदा? उसके अम्मी अब्बू ने फल खरीदे, बिल्कुल सही। तो अब हम कहानी को दोबारा पढ़ते हैं। आपने मेरे पीछे पीछे पढ़ने की कोशिश करनी है। सना बहुत प्यारी बच्ची है। एक दिन वो अपने अम्मी अब्बू के साथ चचा के घर उनकी इयादत के लिए गई।
रास्ते में उसके अम्मी अब्बू ने फल खरीदे। सना के पूछने पर उन्होंने बताया कि बीमार की इयादत करना सवाब है और अपने साथ फल या फूल लेकर जाना अच्छा समझा जाता है। ث کی کہانی में हमने कुछ लफ्ज़ पढ़े हैं। ये लफ्ज़ कौन से हैं, आइए देखते हैं। इस लफ्ज़ को पढ़ते हैं सना। मेरे साथ पढ़ें सना। ये क्या लफ्ज़ है? सना सना। इस लफ्ज़ को पढ़ते हैं सवाब। मेरे साथ पढ़ें सवाब। ये क्या लफ्ज़ है? सवाब सवाब। इस लफ्ज़ को पढ़ते हैं अम्मी। मेरे साथ पढ़ें अम्मी। ये क्या लफ्ज़ है? अम्मी अम्मी। इस लफ्ज़ को पढ़ते हैं अब्बू। मेरे साथ पढ़ें अब्बू। ये क्या लफ्ज़ है? अब्बू अब्बू। इस लफ्ज़ को पढ़ते हैं फल। मेरे साथ पढ़ें फल। ये क्या लफ्ज़ है? फल फल। इस लफ्ज़ को पढ़ते हैं फूल। मेरे साथ पढ़ें फूल। ये क्या लफ्ज़ है?
फूल, फूल। इस लफ्ज को पढ़ते हैं चचा। मेरे साथ पढ़ें, चचा। ये क्या लफ्ज है? चचा, चचा। इस लफ्ज को पढ़ते हैं बहुत। मेरे साथ पढ़ें, बहुत। ये क्या लफ्ज है? बहुत, बहुत। अब आपने इन अल्फाज को दोबारा पढ़ना है ताकि आप जहां भी ये लफ्ज लिखे देखें तो आसानी से पढ़ सकें। तो आए ث کی کہانی को दोबारा पढ़ लेते हैं। सना बहुत प्यारी बच्ची है। एक दिन वो अपने अम्मी अब्बू के साथ चचा के घर उनकी इयादत के लिए गई। रास्ते में उसके अम्मी अब्बू ने फल खरीदे। सना के पूछने पर उन्होंने बताया कि बीमार की इयादत करना सवाब है और अपने साथ फल या फूल लेकर जाना अच्छा समझा जाता है। आपने इस वीडियो को दोबारा देखना है और साथ-साथ पढ़ने की कोशिश करनी है।